Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhat Khabar. चीन की शह पर अपने दशकों पुराने दोस्त भारत को आंखें दिखाने वाला नेपाल सकते में है। एक रिपोर्ट ने नेपाल की ओली सरकार के कान खड़े कर दिए हैं। नेपाल की हालत आगे कुआं और पीछे खाई जैसी हो गई है। दरअसल लद्दाख में भारतीय जमीन पर नजर लगाए चीन ने नेपाल के साथ भी चालबाजी कर दी है। इसका खुलासा नेपाल के कृषि मंत्रालय की रिपोर्ट से हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक नेपाल के दस जगहों पर चीन ने कब्जा कर लिया है। तैंतीस हेक्टेयर की नेपाली जमीन पर नदियों की धारा बदलते हुए प्राकृतिक सीमा बनाकर कब्जा करने की बात कही गई है। भारत के बातचीत के ऑफर के बाद भी चीन की शह पर नेपाल ने विवादित नक्शा जारी कर दिया। अब नेपाल को ड्रैगन का डर सताने लगा है। रिपोर्ट में जिक्र है कि चीन की कम्युनिस्ट सरकार तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र में सड़क नेटवर्क का विस्तार कर रही है। इसके चलते कई नदियों और सहायक नदियों का रास्ता बदल गया है। अब नदियां नेपाल की तरफ बहने लगी है। इसके कारण नेपाल की जमीन घटती जा रही है। रिपोर्ट में चेतावनी दी गई है कि अगर सब कुछ कुछ और वक्त के लिए जारी रहा तो नेपाल का अधिकतर हिस्सा तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र में चला जाएगा। Media रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि चीन ने तिब्बत में सड़क निर्माण के बहाने नेपाल की जमीन पर कब्जा कर रखा है। चीन का नेपाल के रुई गांव पर कब्जे की बात भी सामने आई है। अतिक्रमण को वैध बनाने के लिए चीन ने गांव की सीमा स्तंभों को भी हटा दिया है। हालांकि रुई गांव नेपाल के मानचित्र में शामिल है, लेकिन गांव पर चीन का नियंत्रण हो चुका है। इस खबर के सामने आते ही नेपाली सरकार को जोरदार झटका लगा है, जबकि विपक्षी हमलावर हो चुके हैं। दरअसल नेपाल ने भारत के विरोध के बावजूद नया नक्शा जारी कर दिया। नेपाल के नए मानचित्र में भारतीय इलाके लिपुलेख, काला पानी और लिम्पियाधुरा क्षेत्रों के कुछ हिस्सों को शामिल किया गया है। पिछले दिनों ही नेपाल की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने काला पानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा को शामिल करके जारी नक्शे पर हस्ताक्षर किए हैं। इसके साथ ही नए नक्शे को लागू करने की प्रक्रिया आधिकारिक रूप से पूरी हो चुकी है। बताते चले कि भारत और नेपाल के बीच रिश्तों में उस वक्त तनाव दिखा जब रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आठ मई को उत्तराखंड में लिपुलेख दर्रे को धारचूला से जोड़ने वाली महत्वपूर्ण अस्सी किलोमीटर लंबी सड़क का उद्घाटन किया था।
नेपाल ने सड़क के उद्घाटन पर तीखी प्रतिक्रिया जताते हुए दावा किया था कि सड़क नेपाली क्षेत्र से होकर गुजरती है। भारत ने नेपाल के दावों को खारिज करते हुए दोहराया था कि सड़क पूरी तरह उसकी जमीन पर है, लेकिन चीन की शह पर नेपाल हंगामा करता रहा और आज चीन की चालबाजी से खुद उसके होश उड़ चुके हैं। इस खबर में इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए Prabhat Khabar.
Prabhat Khabar dot com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।